Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस पर्टिकुलर LECTURE में हम बात करेंगे IMMUNE SYSTEM के बारे में। तो IMMUNE SYSTEM के बारे में अगर हम बात करें तो what is immune system, immune system क्या होता है? तो IMMUNE SYSTEM क्या है कि हमारी बॉडी के पास कुछ ऐसा सिस्टम है, कुछ ऐसी एबिलिटी है कि वो फॉरेन कंपोनेंट्स को या हम कहें टॉक्सिन्स को या एंटीजन्स को क्या करे, वो अवॉइड करे या उसके अगेंस्ट में, उसके अगेंस्ट में क्या कर दे, एक कोई ANTIBODY का प्रोडक्शन कर दे, या बहुत ही जैसे हम कहें कि पैथोजन जैसे हो गए। पैथोजन, पैथोजन का मतलब क्या होता है? पैथोजन क्या होता है कि डिजीज काजिंग एलिमेंट्स, चाहे वो बैक्टीरिया हो, चाहे वायरस हो या फंजाई हो, कुछ भी हो। तो अगर हम बैक्टीरिया या वायरस या अदर जैसे पॉलन ग्रेन्स हो गए या अदर डस्ट पार्टिकल्स हो गए, तो ये सभी क्या हो गए, इन्हें हम क्या कहें, इन्हें हम कह क्या सकते हैं, इन्हें हम कह सकते हैं कि disease causing, disease causing organism. तो डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म जो होते हैं उन्हें हम पैथोजन कह सकते हैं। ओके, तो हमारी बॉडी के पास कुछ ऐसा सिस्टम है, मतलब उसके पास एक ऐसी एबिलिटी है जो रेसिस्ट करे for to all the organism and toxins of the foreign origin, जो हमारी बॉडी के अन-, के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसान या हार्मफुल होंगे, नुकसानदायक होंगे। तो हमारी बॉडी क्या करेगी, उनको रिकॉग्नाइज कर लेगी, है ना। तो रिकॉग्नाइज किससे करेगी, उन चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे, कैसे रिकॉग्नाइज करेगी ये भी बात करेंगे। ओके, तो देखते हैं इसमें our body has a ability to resist all almost all type of organism and toxins of the foreign, foreign origin that tend to tend to damage tissue and organs. तो ये क्या करती है, इसके पास ऐसी एबिलिटी है कि ये जैसे फॉरेन फॉरेन ऑर्गेनिज्म हो गए या टॉक्सिन्स हो गए, तो उनको क्या कर लेते हैं, रिकॉग्नाइज कर लेता है। रिकॉग्नाइज करके उनको क्या कर देगा, रेसिस्ट कर देगा। क्यों नहीं, अगर नहीं रेसिस्ट करेगा, नहीं रोकेगा, नहीं अवॉइड करेगा, तब क्या होगा, तब हमारा टिश्यू या कोई ऑर्गन डैमेज हो जाएगा। ओके, फिर आगे देखते हैं, इसीलिए हम इस कैपेसिटी को, इस कैपेबिलिटी को हम क्या कहते हैं, इम्यूनिटी कहते हैं। ओके, फिर आगे देखते हैं, the word immunity has been derived from the Latin word immunis. Immunis नाम से, नाम के वर्ड से इसका उद्भव हुआ है या डेराइव हुआ है, जिसका मतलब क्या है कि टू सेफ, मतलब टू सेफ इसका मतलब है, या फ्री फ्रॉम, किसी चीज से बचना।
ओके, आगे देखते हैं, thus immunity forms a defence system, मतलब एक तरह का डिफेंस सिस्टम होता है। जैसे मान लीजिए हम अपने डिफेंस सिस्टम की बात करें, आर्मी की बात करें ना, जल सेना, थल सेना, वायु सेना, तो ये क्या करती हैं, ये क्या करती है, जैसे बाहर का कोई पाकिस्तानी आ गया तो क्या करेंगे, है ना, मतलब सबका अलग अलग टाइप है। अगर मान लीजिए कोई, कोई भी ट्रेटर हो गया, कोई भी गद्दार हो गया, अगर वो पानी की तरह, पानी की तरफ से आ रहा है तब उसको जल सेना वाले मार देंगे। कोई वायु, वायु वाला हमला कर रहा है, बाहर से वायुयान से हमला कर रहा है, कुछ और से कर रहा है, तो क्या करेगा, उसको वायुसेना देख लेगी। फिर जो टेरेस्ट्रियल लेवल पे कोई हमला कर रहा है तो उसको थल सेना देख लेगी, है ना। तो सबका अलग अलग क्या है, ए, मतलब डिवीजन है। ओके, तो उसी तरह IMMUNE SYSTEM भी होता है, इनका भी अपना अपना अलग अलग काम होता है। ओके, फिर आगे देखते हैं, एक मिनट, हाँ आगे देखते हैं, thus immunity form the defence system of a body against any pathogenic activity inside the body. तो हमारा एक IMMUNE SYSTEM, इम्यूनिटी क्या करती है, एक फॉर्मेशन करती है एक डिफेंस सिस्टम का, ताकि किसी भी पैथोजेनिक एक्टिविटी से वो क्या कर सके, लड़ सके, फाइट कर सके। Okay, such protective system is called immune system. और इस तरह के प्रोटेक्टिव सिस्टम को हम क्या कहते हैं, IMMUNE SYSTEM कहते हैं। The study of immune system and its related aspects is called as the immunology. और IMMUNE SYSTEM की जो स्टडी होती है, स्टडी होती है उसको हम क्या कहते हैं, इम्यूनोलॉजी कहते हैं। ओके, तो IMMUNE SYSTEM के पास क्या होती है, एक ऐसी एबिलिटी होती है, इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है, ये क्या कर देते हैं, रिकॉग्नाइज कर लेते हैं कि सेल्फ है कि नॉन सेल्फ है। जैसे आप अपने घर में रहते हैं तो बाहर अगर गेट पे कोई नॉक नॉक करता है या बेल बजाता है, तब आप उसको जाएँगे देखेंगे तो आप पहचानते हैं उसको। सेल्फ होगा तब तो एक्सेप्ट हो जाएगा, अंदर आ जाएगा, है ना। नॉन सेल्फ होगा तो आप पहले पूछेंगे ना कौन हो। अगर मान लीजिए आपके लिए हार्मफुल है या आपका कोई दुश्मन है तो क्या करेंगे, वहाँ वहीं से उसको अवॉइड करवा कर देंगे, है ना, उसको भगा देंगे। लड़ेगा तो मारेंगे, अगर अपना कोई होगा तो उसको घर के अंदर एंट्री मिलेगी, है ना। तो उसी तरह IMMUNE SYSTEM की भी एक ऐसी प्रॉपर्टी है होता है, वो भी सेल्फ एंड नॉन सेल्फ पहचानता है। ओके, आगे देखते हैं कि सेल्फ, सेल्फ का मतलब क्या है। देखिए, the substance which are familiar to the body environment और body, bodies own are known as self. तो जो हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल ना हो, बेनिफिशियल हो, उनको क्या करेगी हमारी बॉडी रिकॉग्नाइज कर लेगी और उनके साथ उस तरह का व्यवहार नहीं करेगी, है ना। तो ये पहचान जाएगी हाँ ये वही अपना है। The immune system does not take them as a foreign. तो किसी अजनबी की तरह थोड़ी ना, अब आपके घर का कोई है तब उसको थोड़ी ना बाहर गेट ही पे इंक्वायरी, भैया कहाँ से आए, कोई दूध लेने भी गया तो उसको पूछने लगेंगे भाई कहाँ से, तो ऐसा नहीं है ना। अगर सेल्फ होगा तो आप उसको अंदर आने देंगे।
अब देखिए नॉन सेल्फ देख लीजिए। नॉन सेल्फ क्या होता है? The substance which are foreign origin, क्या ओरिजिन क्या हो, फॉरेन ओरिजिन हो, मतलब हमारी बॉडी के लिए ये रिकॉग्नाइजेबल ना हो, हमारी बॉडी इनको नहीं पहचानती है। Which are incompatible, incompatible to the body environment are known as non self substance. तो इन्हें हम क्या कहेंगे, जो हमारे जो फॉरेन है, जिसे जैसे कि कोई टॉक्सिन हो गया या कोई पैथोजन हो गया, पॉलन ग्रेन हो गया, जो हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल है, जो हमारी बॉडी के लिए, बॉडी इन्वायरमेंट के लिए कैपेबल नहीं है वो, तब उन्हें हम क्या कहेंगे, नॉन सेल्फ कहते हैं। ओके, फिर यहाँ देख लीजिए कई सारी चीजें होती हैं, जैसे डिफेंस सिस्टम होता है। तो डिफेंस सिस्टम अभी हमने बात करी, तीन तरह के डिफेंस सिस्टम होते हैं। जैसे हम लोगों में बात करें, है ना, हमारी जो आर्मी है तो उसमें जल सेना, थल सेना, वायु सेना, उसी तरह इसमें भी होता है। इसमें क्या होता है, first line of defence, second line of defence and third line of defence. तो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस क्या होगा, जैसे फर्स्ट लाइन डिफेंस का मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए कोई फॉरेन पार्टिकल आप, पार्टिकल आपकी बॉडी के अंदर ट्राई कर रहा है जाने को, तब उसको सबसे पहले कौन रोकेगा, हमारी स्किन रोकेगी, है ना। या अगर आप मान लीजिए रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से जा रहा है तो वहां क्या म्यूकस रोकेगा। अगर मान लीजिए स्टमक, स्टमक में जा रहा है तब वहां एचसीएल रोक देगा, उसको डिग्रेड कर देगा, है ना। तो सबसे पहले जो first, first line of defence होते हैं उनको देख लेते हैं। Any foreign particle when try to enter the body is first checked by the first line of defence. सबसे पहले उसे कौन चेक करेगा, फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस, मतलब हमारी स्किन हो गया, म्यूकस हो गया, सैलाइवा हो गया, लाइसोजाइम्स हो गए, एचसीएल हो गया, डाइजेस्टिव एंजाइम हो गए, तो ये सभी उसको सबसे पहली बार चेक करते हैं। द इनेट इम्यूनिटी डिस्क्राइब, जो आगे हम बात करेंगे इनेट इम्यूनिटी क्या होती है, which comes from the birth of the individual from the first line of defence. तो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस जो होते हैं वो किससे बनता है, इनेट इम्यूनिटी। इनेट इम्यूनिटी का मतलब क्या है, ऐसी इम्यूनिटी जो हमें बाई बर्थ मिलती है, है ना। तो एक दो तरह की इम्यूनिटी है, एक एक्वायर्ड इम्यूनिटी होती है जो हम बाद में बर्थ के बाद प्राप्त करते हैं, और एक होती है जो बाई बर्थ होती है, उसे हम कहते हैं इनेट इम्यूनिटी। तो जो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है वो किसका एग्जांपल है, इनेट इम्यूनिटी का है। मतलब बाई बर्थ जो चीजें होती हैं वो सारी चीजें काम करती हैं, है ना। Some of the example of the first line of defence is are, जैसे स्किन हो गई, लाइसोजाइम्स हो गए जो सैलाइवा में पाए जाते हैं, एचसीएल हो गया and digestive enzyme in stomach. तो एचसीएल और डाइजेस्टिव एंजाइम स्टमक में हो गए, सैलाइवा में क्या पाया जाता है, लाइसोजाइम पाया जाता है, बाकी स्किन हो गई। तो ये सभी क्या हो गए, फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस हो गए। ओके।
अब देखिए नेक्स्ट की बात करते हैं second line of defence. Second line of defence क्या होता है? If the foreign particle is not check checked up by the first line of defence. जैसे मान लीजिए फर्स्ट लाइन ऑफ जो डिफेंस है उससे चूक हो गई, ये उसको पहचानने में नहीं कैपेबल रहा या रोकने में नहीं कैपेबल रहा, तब वहां पर कौन काम करेगा? Second line of defence. अब सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस कौन होते हैं? सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस क्या होते हैं? It is formed by the circulating WBCs and macrophages. तो जो डब्ल्यूबीसी होते हैं, जो लिम्फोसाइट्स होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें अब यहाँ देखिए कौन आ जाए, न्यूट्रोफिल्स आ जाएंगे, है ना, बेसोफिल्स आ जाएंगे, इनके सेल आ जाएंगी, नेचुरल किलर सेल हो गए। तो ये सभी क्या है, सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस है। फिर एक तीसरी चीज आती है जिसे हम कहते हैं थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस। ये क्या होता है? If the foreign particle still survive, अगर मान लीजिए डब्ल्यूबीसी भी नहीं काम कर पाया, मैक्रोफेज भी उसको फैगोसाइटोसिस, फैगोसाइटोज नहीं कर पाया, तब वहां पर काम करेगा थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस। अब ये क्या है, यहाँ क्या होती है, if the foreign particle still survives, the third line of defense play to its role. Is its consist of antibodies. ये क्या antibodies का बना होता है? अब antibodies की हम बात करें तो कितनी तरह की होती हैं? आईजीए हो गया, आईजीएम हो गया, आईजीडी हो गया, आईजीई हो गया, है ना, एक होता है आईजीजी। तो इतनी तरह की एंटीबॉडीज होती हैं। और ये बनती कहाँ है? बी लिम्फोसाइट सेल से बनती हैं और टी लिम्फोसाइट। तो यहाँ का थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस में कौन काम करेगा? टी सेल काम करेंगी या टी लिम्फोसाइट सेल काम करेंगी और बी लिम्फोसाइट सेल काम करती हैं। ओके, अब आगे देखिए कि important term used in immune system. तो कुछ इंपॉर्टेंट टर्म है उनके बारे में हम बात कर लेते हैं। जैसे सबसे पहले टर्म की बात करें ANTIGEN, तो ANTIGEN क्या होते हैं? तो ANTIGEN की हमने सबसे पहले ही बात कर ली है। ANTIGEN होता क्या है? Antigen is any substance which when introduced in body stimulate the production of the antibodies. अब जैसे मान लीजिए आपके घर में कोई अजनबी आ गया गेट पर, है ना, तो आपको पता चल गया कि हाँ इससे खतरा है, तो क्या करेंगे? मतलब लाठी वाठी तैयार रखेंगे, है ना। तो उसी तरह क्या होता है कि जैसे मान लीजिए हमारी बॉडी ने रिकॉग्नाइज कर लिया कि हाँ ये फॉरेन पार्टिकल है, तो उसके विरोध में एंटीबॉडीज का प्रोडक्शन हो जाएगा।
ओके, तो क्योंकि हमारी बॉडी क्या जानती है, सेल्फ और नॉन सेल्फ को पहचानती है। अब ANTIGEN कुछ भी हो सकता है, ये एक प्रोटीन हो सकती है, पॉलन ग्रेन्स हो सकते हैं, डस्ट पार्टिकल हो सकती है, है ना, स्मेल्ड मटेरियल हो सकता है, पॉलन ग्रेन्स हो सकते हैं, मेडिसिन हो सकती हैं, या कोई पाउडर हो सकता है। फिर टू इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी हो सकती है ANTIGEN की, जैसे सबसे पहले आती है SPECIFICITY. SPECIFICITY का मतलब क्या है, antigen are very specific and react specifically with antibodies. Antigen क्या होते हैं, बहुत ही स्पेसिफिक होते हैं, एक कॉम्प्लीमेंट्री ANTIBODY के साथ ही ये रिएक्ट करते हैं। ओके, फिर आती है IMMUNOGENECITY. एक आती है IMMUNOGENECITY, ये क्या होती है, antigen is capable of stimulating an immune response. जैसे एक ANTIGEN हो गया, मतलब कोई ऐसा ANTIGEN हो कि हमारे इम्यून रिस्पॉन्स, IMMUNE SYSTEM का जो इम्यून रिस्पॉन्स है या उसके अगेंस्ट में ANTIBODY का प्रोडक्शन हो जाए, तब उसे हम क्या कहेंगे, IMMUNOGENECITY कहते हैं, है ना। मतलब कोई ANTIGEN आया या ANTIGEN कैपेबल हो for the stimulation of the immune system या इम्यून रिस्पॉन्स। अब देखिए बात आती है बहुत मतलब एक प्रचलित शब्द है जिसका नाम है HAPTEN. HAPTEN क्या होते हैं, ये भी क्या होते